सबसे पहला सवाल मेरा यही है कि हर आम जनता, हर वो सरल आदमी ये जानना चाहता है कि बजट आखिरकार बनाया कैसे जाता है, कौन सी वो बारीकियां हैं जिनका ध्यान रखा जाता है और वित्त मंत्री के जहन में, उनके दिमाग में क्या चलता है जब बजट पेश किया जाता है।
स्टूडेंट्स, आप ये समझिए कि हमारी अर्थव्यवस्था जो है बड़े तेजी से बढ़ती आई है और बहुत बड़ी हमारी अर्थव्यवस्था है। कुल मिलाकर अगर हम अपनी अर्थव्यवस्था को समझने की कोशिश करें, यानी अपनी इकोनॉमी को, अपने जीडीपी को समझने की कोशिश करें स्टूडेंट्स, तो कुल मिलाकर ये है करीब 250 लाख करोड़ की हमारी अर्थव्यवस्था, यानी 258 लाख करोड़, 258 लाख करोड़ की हमारी अर्थव्यवस्था है। अब इस अर्थव्यवस्था में हमारे केंद्र सरकार के खर्चे होते हैं, उनकी हमारी हिसाब किताब होती है, और हमारे जो राज्य सरकार हैं, जैसे हम लोग अभी यहाँ उत्तर प्रदेश में हैं, तो हमारे जो राज्य सरकार है उनका हिसाब किताब होता है। तो कुल मिलाकर अगर हम केंद्र सरकार का हिसाब किताब करें और राज्य सरकारों का हिसाब किताब करें, तो कुल मिलाकर जो हमारी 250 लाख करोड़ की अर्थव्यवस्था है, इसमें राज्य सरकारें और केंद्र सरकार मिलकर करीब एक तिहाई हैं, एक तिहाई, यानी दो तिहाई हमारी जो अर्थव्यवस्था का जो उत्पादन है, जो हमारा जीडीपी आउटपुट है, दो तिहाई, 2/3 जो है वो निजी क्षेत्र में है, प्राइवेट सेक्टर में है, और एक तिहाई जो है वो राज्य सरकारों में और केंद्र सरकार में है। और इसमें यह भी आप लोग जान लीजिए कि जो केंद्र सरकार की जो बजट की जो आपने बात की नेहा जी, ये केंद्र सरकार का जो हम लोग बजट बनाते हैं, जो इसका हिसाब किताब करते हैं, वो हमारे 250 लाख करोड़ के जीडीपी में सिर्फ 15.5% का मामला है।
क्या 2023 में महंगाई की वजह से दुनिया भर में मंदी आएगी जिसका भारत पर असर पड़ेगा? ये आपसे पहला सवाल।
नहीं, बिल्कुल सही आपने प्रश्न पूछा। देखिए क्या हो रहा है ना कि आप विश्व की सब जो जानी मानी प्रतिष्ठित एजेंसीज हैं, चाहे वो वर्ल्ड बैंक हो, आईएमएफ हो, OECD हो, ये सब जो एजेंसीज जो हैं, जो अर्थव्यवस्था का अध्ययन करती हैं, उनको स्टडी करती हैं, उन सब का कहना है कि 2022 में वैसे कई संकट आए थे कि कोविड से हम लोग निकल रहे थे, उसके बाद यूक्रेन का युद्ध चालू हो गया, जो तेल का भाव था वो बढ़ गया, एनर्जी क्राइसिस हो गया, तो ये सब संकट 2022 में आए थे। अब इसका प्रभाव 2023 में होगा। ये सब जो संकट आए, इसका कारण ये होने वाला है अब कि 2023 में जो अर्थव्यवस्था की जो वृद्धि है, जो ग्रोथ रेट है, वो कम होगी। ये मंदी वाला मामला है, और जो कम होगी वो इसलिए कम होगी क्योंकि बहुत तेजी से जो सेंट्रल बैंक्स हैं वो अपने रेट्स को बढ़ा रहे हैं और इसके कारण लोगों को चिंता है कि महंगाई भी बढ़ेगी और ग्रोथ रेट जो है, वृद्धि है, वो भी थोड़ी बहुत कम होगी।
तो जिस के शेप्ड रिकवरी की बात हमने पिछले बजट में भी की थी, क्या इस साल उस के शेप्ड रिकवरी को हम देख पाएंगे? क्योंकि मंदी का कहीं ना कहीं असर, ग्लोबल रिसेशन जो है वो भारत को भी इंपैक्ट करता है, ये तो हम सभी जानते हैं।
ये अक्षरों का एक खेल चलता रहता है आप लोगों के मीडिया में नेहा जी की वो के शेप है कि वी शेप्ड है। वास्तविकता में क्या है कि कोविड के बाद भारत में रिकवरी बहुत अच्छी आई, बहुत अच्छी रिकवरी आई है और बड़े तेजी से रिकवरी चल रही है। आज विश्व भर में जैसे मैंने कहा संकट का समय चल रहा है, सब लोग चिंतित हैं कि अर्थव्यवस्था का क्या होगा, लेकिन इस दरमियान अगर विश्व में चमकता हुआ सितारा कहीं भी है, चमकता हुआ सितारा कहीं भी है, माननीय प्रधानमंत्री जी, माननीय वित्त मंत्री जी के कुशल नेतृत्व के कारण आज वो भारत है। और इस कारण भारत में जो अर्थव्यवस्था है जो 7%, 6.5% की जो वृद्धि में ग्रोथ रेट पे चल रहा है, वो और कहीं विश्व में नहीं चल रहा है।
अगले सवाल की ओर बढ़ लेते हैं और आपसे जानना चाहेंगे कि महंगाई की वजह से इस साल कौन से ऐसे आइटम्स हैं जिनके दाम बढ़ सकते हैं। हालांकि बजट के पहले मैं आपको बता दूं कि कोई भी मंत्री, कोई भी नेता बजट के बारे में खुले तौर पर किसी आइटम की चर्चा नहीं करता है, लेकिन सुनते हैं कि जयंत जी के इस बारे में क्या राय है और वो क्या कहना चाहते हैं कि कौन से वो आइटम्स हैं जो हमें सुकून दे सकते हैं कि भाई वो सस्ते होंगे, या फिर कौन से ऐसे आइटम हैं जो महंगे होने वाले हैं।
नेहा जी, बजट पे भविष्यवाणी तो कोई नहीं कर सकता है, ना करना चाहिए, इसलिए मैं भी वो भविष्यवाणी नहीं करना चाहूंगा। मैं बस यही कहना चाहूंगा कि देखिए, पिछले वर्ष तेल का भाव काफी तेजी से बढ़ा। इस वर्ष संभावनाएं हैं कि तेल के जो भाव हैं इतने नहीं बढ़ेंगे, ये संभावना है। $100 जब मैंने पहले कहा, उससे अब $80 पे तेल का भाव आ गया है। तो इस कारण जो जो वस्तुएं हैं, जो जो चीजें हैं जो तेल के भाव से जुड़ी हुई हैं, मुझे लगता है कि वहां तेजी से वहां महंगाई नहीं बढ़ेगी और इसलिए थोड़ा बहुत जो है हम लोगों को वहां राहत मिलने वाली है, जो भी कुछ तेल से जुड़ा हुआ है। क्योंकि जो शेयर, जो ऑयल बाजार का, जो विश्व का जो बाजार है, वहां हमको शेयर बाजार बता रहा है कि ऑयल के जो फॉरवर्ड प्राइसेस हैं वो थोड़े बहुत कम नजर आ रहे हैं, ऑयल का डिमांड घट रहा है और इसलिए जो भी ऑयल रिलेटेड जो आपके जो खर्चे हैं उसमें मुझे लगता है थोड़ी राहत मिलेगी।
अगला सवाल इसी से जुड़ा हुआ, क्या महंगाई की वजह से इस साल भी घर की ईएमआई बढ़ेगी?
मैंने समझाया आप लोगों को पहले कि विश्व में तेल वगैरह का भाव काफी बढ़ गया था क्योंकि यूक्रेन का युद्ध आया और इसलिए लोगों को ब्याज का दर जो था उसको भी बढ़ाना पड़ा क्योंकि महंगाई का दर बढ़ रहा था। अब जैसे पहले ही हमने समझाया कि वो स्थिरता आ रही है, स्थिरता आने के कारण ईएमआई में भी स्थिरता आएगी और इसलिए अगर ईएमआई बढ़ती भी है इस वर्ष तो बहुत कम बढ़ेगी। मुझे लगता है लगभग जो बैंकों को जो रेट बढ़ाने थे वो रेट उन्होंने बढ़ा दिए हैं।